Hello friends, तो इस वीडियो में आज आपको बताने वाला हूँ कि अपना जो 18 15 5 mm का लेंस होता है उसके साथ हम कैसे हाईली Background blur पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम अपने DSLR को ऑन कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको जो सेटिंग करनी होगी वो यही है कि आपको अपना जो अपर्चर है उसको ज़्यादा से ज़्यादा पूरा वाइड कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो 55 mm lens में है हमारा अपर्चर है वो यहाँ पर एफ थर्टी सिक्स पर आ रहा है। तो मैं इसे सिंपली अभी यहाँ पर फुली वाइड कर कर यहाँ पर इसे एफ थर्टी सिक्स पर सेट कर देता हूँ। तो सबसे पहली सेटिंग हमारी ये हो गई, हमने यहाँ पर अपना जो अपर्चर है उसे फुली वाइड कर दिया है। इसके बाद आपको जो करना है वो ये करना है आपको कि आपका जो जूम लेंस है यहाँ पर उसको आपको फुली यहाँ पर 55 पर खोल देना है। इस लेंस का आपको फुल यहाँ पर जूम कर देना है ब्लर पिक्चर क्लिक करने के लिए। इसके बाद आपको ये बात का ध्यान रखना है कि आपका जो सब्जेक्ट है वो आपके कैमरे के लेंस के बिल्कुल नज़दीक होना चाहिए। जैसे कि ये हमारा कैमरे का लेंस है और ये हमारा सब्जेक्ट है जिस पर मैं यहाँ पर पिक्चर क्लिक करने वाला हूँ। तो आपको करना क्या है कि आपका जो सब्जेक्ट है वो कैमरे के लेंस के यहाँ पर नज़दीक होना चाहिए। ये इतना भी नज़दीक ना हो कि आपका जो कैमरे का लेंस है वो फोकस ना कर पाए। तो आपको इसे उसके अकॉर्डिंगली सेट करना होगा कि आपका सब्जेक्ट कैमरे से कम से कम उतनी दूरी पे हो कि जहाँ पर वो उसे फोकस कर सके और ज़्यादा से ज़्यादा ब्लर दे सके। अगर आप इसको जितना जितना दूर करते जाएंगे आपका जो कैमरे का लेंस का ब्लर है वो उसे उतना ही कम करता जाएगा। अगर आप इसे लेंस के नज़दीक करते जाएंगे तो आपका जो ब्लर है वो यहाँ पर बढ़ता जाएगा। तो आपको ये बात का भी ध्यान रखना है। तो चलिए अब मैं यहाँ पर इसे सेट कर लेता हूँ। तो अभी यहाँ पर जो मैंने अपना सब्जेक्ट है उसे सेट कर लिया है और मैंने अपने लेंस का जूम पूरा यहाँ पर खोल कर रखा हुआ है। तो अभी मैं सिंपली अभी यहाँ पर अपने सब्जेक्ट पर फोकस करने जा रहा हूँ और ये आप देख सकते हैं हमारी जो पिक्चर है यहाँ पर क्लिक हो चुकी है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो सामने की ओर सब्जेक्ट है वो काफ़ी क्लियर है, लेकिन हमारा जो Background है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ब्लर आ रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे की तरफ जो भी चीज़ें थी वो सभी यहाँ पर ब्लर आ रही हैं। तो सिंपली आप ऐसे जो अपना मैक्सिमम ब्लर है उसे बढ़ा सकते हैं। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये तो मैंने इंडोर में फ़ोटोग्राफी की है, तो यहाँ पर पास में ही दीवार है जिसकी वजह से हमारा जो ब्लर है वो इतना ज़्यादा नहीं आ पाया है। तो आपको कोई ऐसी जगह चूज़ करनी है अगर आप आउटडोर कोई फ़ोटोग्राफी कर रहे हैं तो जिसमें आपका जो Background है वो काफ़ी दूर हो। तो ये बात को भी आपको ध्यान रखना है।
कि आपका जो background है वो काफ़ी दूर होना चाहिए। यहाँ पर एक दो फुट में ही हमारी जो दीवार है, जिसकी वजह से हमारा जो blur है इतना नहीं आ पाया है। लेकिन अगर हमारा background आगे की तरफ और भी हो तो हमारी जो पिक्चर है वो काफ़ी अच्छी आएगी और हमारा जो blur है वो आपको देखने को काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया कि आपको जो अपर्चर है उसको आपको फुली यहाँ पर वाइड कर देना है और उसे सेट कर देना है। उसके बाद आपको जूम को पूरा यहाँ पर खोल देना है और उसके बाद आपके जो कैमरे के लेंस के सामने आपका जो सब्जेक्ट है वो उसके नज़दीक होना चाहिए और उसके बाद आपका जो background है वो काफ़ी दूर होना चाहिए हमारा जो सब्जेक्ट है उससे। तो इन्हीं सब सेटिंग्स का यूज़ करते हुए आप एक अच्छी और बढ़िया पिक्चर को क्लिक कर सकते हैं, जिसमें आपको एक बढ़िया blur देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।